हाय दोस्तों, Kerala Flavor चैनल पर सबका स्वागत है। आज हम kalathappam की रेसिपी देखेंगे। ये कुकर में बनाते हैं, बहुत इजी एंड टेस्टी रेसिपी है। अभी तक आपने ये रेसिपी के बारे में सुना नहीं है तो ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए। ये बहुत टेस्टी है, आप सबको पसंद आएगा। अब चलिए देखेंगे ये kalathappam कैसे बनाते हैं।
सबसे पहले एक कप चावल का आटा मिक्सर में डालेंगे हम। फिर इसमें हाफ टी स्पून जीरा डालेंगे, हाफ टी स्पून इलायची पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा नमक डालेंगे। फिर एक कप पानी डालेंगे और ऐसे मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद फिर इसमें कोकोनट डालना है। ग्रेटेड कोकोनट दो टेबलस्पून डालेंगे हम। फिर इसको अच्छे से ग्राइंड करेंगे हम। अब देखिए ऐसे ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसमें हाफ कप और डालेंगे पानी। ऐसे मिक्सर में मिक्स करके ऐसे डाल रही हूँ। अब इसको अच्छे से मिक्स करके रखेंगे। ये बनाते टाइम पानी का मेजरमेंट परफेक्ट होना चाहिए, तभी तो वो परफेक्ट स्ट्रक्चर में मिल जाएगा। अब हम Jaggery का जो सिरप बनाएंगे उसके लिए मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ का जो गुड़ लिया है।
अब
इसमें वन बाई फोर्थ कप जितना पानी ऐड करना है। पानी का मेजरमेंट यहाँ भी बिल्कुल बराबर होना चाहिए। अब ये सिरप ऑलमोस्ट बन गया है। इसको लो फ्लेम पर रखे ऐसे ही छोड़ लेंगे हम। तब तक एक कुकर गरम करेंगे। वो कुकर लेते टाइम ऐसे नीचे बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए, नहीं तो वो हमारा जो appam नीचे से जल जाएगा। इसलिए अगर कोई सा भी बर्तन आप ले रहे हैं वो नीचे का वो पार्ट बहुत थिक होना चाहिए। अब ये कुकर में हम नारियल का तेल डालेंगे। नारियल का तेल नहीं है तो घी भी डाल सकते हैं, नहीं तो दोनों यूज़ कर सकते हैं। ऐसे मिक्स करके एक एक टेबल स्पून करके डाल के बना सकते हैं। अब हम इसमें छोटे प्याज डालेंगे, ऐसे कट करके दो टेबलस्पून तक है। अगर वो नहीं है तो बड़े प्याज भी यूज़ कर सकते हैं, एक टेबलस्पून काफ़ी है, वो बड़े हैं तो, नहीं है तो आप स्किप कर लीजिए। अब हम इसमें Coconut slices डालेंगे और अच्छे से ऐसे फ्राई करेंगे हम। ये थोड़ा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक ऐसे फ्राई करेंगे हम। अब हम ये बैटर में थोड़ा सा सोडा डालेंगे, Baking soda, और अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद फिर जो सिरप बनाया है वो स्टव फ्लेम बंद करके वो गरम गरम ही ये बैटर में डालेंगे। फ़िल्टर करके डाल सकते हैं और एक हाथ में ऐसे मिक्स करना है और एक हाथ से ऐसे डालना है सिरप। अच्छे से मिक्स करेंगे हम, तुरंत ऐसे मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स हो गया है और जो नारियल वगैरह अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसमें बैटर डालेंगे। बैटर डालते टाइम फ्लेम थोड़ा सा ज़्यादा रख लीजिए, मतलब मीडियम हाई पर रख लीजिए और ऐसे बबल्स आना चाहिए वो साइड पर। और ऊपर ऐसे थोड़ा सा ब्लैक तिल डाल रही हूँ मैं।
अब देखिए 40 सेकेंड्स के लिए ऐसे वो जो बबल्स है साइड में वो आना है, तब तक ऐसे हम हाई फ्लेम पर रखेंगे और उसके बाद कुकर बंद करेंगे। कुकर बंद करते टाइम ऐसे वेट नहीं रखना है, ऐसे खुला छोड़ना है। इसको हम मीडियम फ्लेम पर रखना है। मैंने यहाँ पे स्टील का जो कुकर यूज़ किया है इसलिए वो नॉर्मल जो डोसा तवा है उसके ऊपर रखा है, मतलब डायरेक्ट फ्लेम पे नहीं रखा है क्योंकि ये स्टील का है। अगर एल्यूमिनियम का कुकर है तो डायरेक्ट फ्लेम पे, मीडियम फ्लेम पर रख सकते हैं। और ये फाइव टू सिक्स मिनट्स में हो जाएगा। देखिए ये विसिल के जगह से ऐसे थोड़ा सा बबल्स आ रहा है। ऐसे बबल्स आ गया तो स्टव फ्लेम बंद करेंगे। बंद करने के बाद तुरंत मत खोलिए, वो थोड़ा सा ऐसे वेट कर लीजिए। सारे जो प्रेशर निकालने के बाद ओपन करना है, मतलब वो ठंडा होने के बाद ओपन कर लीजिए। हम देखिए ओपन करने के बाद ऐसा हमारा एक kalathappam मिला है, मतलब एक राइस का केक है। और ऐसे देखिए साइड में से ऐसे अच्छे से निकल के आ रहा है और बहुत ठंडा हो गया तो ऐसे हाथ में ईज़िली आ जाएगा। अगर गर्म है तो वेट कर लीजिए, बिल्कुल ठंडा होना है जो कुकर, उसके बाद निकाल लीजिए। अब देखिए हमारा जो kalathappam रेडी है, हम कट करके देखेंगे। और kalathappam बनाते टाइम देखिए इसके साइड्स वगैरह ऐसे लाइन लाइन होना चाहिए। देखिए तो ऐसा हो गया तो ही हमारा kalathappam परफेक्ट है।
और इसका बैक साइड देखिए वो भी परफेक्टली कुक हो गया है।
और ये तो बहुत सॉफ्ट है। और ऐसे देखिए ओपन करते टाइम भी ऐसे स्ट्रिंग जैसा आता है, वही जो परफेक्ट kalathappam का रेसिपी है। तो ये स्ट्रिंग जैसा आने के लिए जो बबल्स मैंने बोला है, जब हम बैटर डालते टाइम जो कुकर के साइड में ऐसे थोड़ा सा ऐसे बबल्स आते हैं, वो 40 मिनट्स के लिए थोड़ा हाई फ्लेम पर वेट किया तो वो ये स्ट्रिंग वगैरह आ जाएगा। और गरम-गरम जो सिरप है वो भी डालना है तो ईज़िली बन जाएगा हमारा जो kalathappam। और बहुत टेस्टी रेसिपी है, आप, आप सबको पसंद आएगा, ज़रूर ट्राई करके देख लीजिए। इसी मेथड पर कुकर में ईज़िली बना सकते हैं। तो बनाने के बाद आपके फीडबैक ज़रूर कमेंट कर लीजिएगा। और आपको पसंद आ गया तो लाइक कर लीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ को शेयर भी कर लीजिए। अब हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। Till then bye bye, thank you so much for watching.